तो हम गॉल्दम में आए हैं यहां के ठंड भी बहुत बढ़ी हुई है लोगुने मोटे मोटे गरम-गरम कपड़े बहने हुए है और जो है यह मिर्ची भी सूख गई है और यह रहसुन है जिससे की अचार बनता है और यह मूली के पत्ते है और लाई यह है और यहां बहुत कि उगा हुआ इतनी चीज बोही है और यह पोग़िना भी है और यह जिसे तेल बनता है वाला पीड़ भी है राई का पेड़ राई साड़तों और यह लोग के कीचन लोग खाना बना रहे है और यह लाई में हाँ भी हुई है को दिखा दूं जिसे कि हम पाईंगे जिसे कि हम काड़ी में डाल सकते हैं और उसे काड़ी जो है इसके बरगता है और यह पहारी गंडा संतरे लिखाने वाहना खुम्याट और यह जो जो है जो बोया हुआ है इसके केद सारा नस्का हो जाए है और यह other बहुत थारी जो हुए और यहां पर लाई अच्छी खिल रखी है और यह लहसु यह प्याज भी भाद अच्छे हुए है अब हम उपड से जाएंगे और यहां यह थानिया और यह तीमिल है और यह थानिया भी है ङला हुआ है और यहां यहां छोटे छोटे पालक के पेड़ राही के पे लगायी है और जो है यह संतेरी का पेड़ भहुत चोटा है और यह भी तो जुँर हैँ और यह भी काट के लेगया है और ये संतरे देखिए कितने बड़े बड़े हुए है यह देखिए बहुत बड़े संतरे हुए है खाने आ जाईए संतरे बहुत स्वाधिश्टा है पहाडी संतरे अज़ो है मैं के रुपेया करके पूरा पेड दिखा लिए पूरा पहाड घुंशिए का लिए संतरे जो है सिर्फ दिन्यम Oui यह संत्रे जो है दिन में खाने हैं यह संत्रे जो रात को लिखाते हैं तो ठंडा हो जो दाता उससे तो सक्त मना हैं संत्रे और जो है अब हम उपर की तदफ चाहिए और यह फूल का पेड़ भी है यहां लोग पीले फूल उपता है इस नहीं आपने अब हम नीचु की तरफ चलेंगे और जो है यह जो है शीरी क्यान वालो ने बोबी का बत्ते साथ्थ हो था है आज कल बहुत आ रहे हैं और समय अड़ा है कि अब हम नीचे की तरफ जाएंगे यह देखें अभी बहुत चोटे हुए है पहाडी टेमाटर है बड़े बड़े टमाटर हो रहे हैं और यहां पे भी हो रहा है और यह तो बहुत ही छोटा है और मेरा हाथ लगाते ही तूड़ भी गया है टमाटर अब यह भी लाज हुआ है चलिए अब नीचे की तरफ चलते हैं यह पानी लेगाते हुए और यह पालक है पहाडी पालक और यह ली लक्रिया जो किसो काने के लिए रखती है इतना बड़ा धेड़ बंग्या है और यह बैसों का अंदर बादा है और यह बैस बादने का है अब इधर आए आप यहां खोल दीजे यह घास है बैसों का चारा और जो है अभी लाइट में है तो हम आपको चक्की दिखा रहे हैं तो प्लीज पैम्रामेन आप प्लाव डूर्ट में और जो है पहाडी संतरे लोगों ने ऐसे चुपाएगी कही बंदन ना खात पाए और जो है यह यहां और यह खेट में देखें बहुत सारी चीज़ भी है और यहां नीचे मठाड लगे हुए है हरी बुझी पालक लाइल लैसून अध्रक प्यांच सब लगे हुए है आप भी आई है आप भी पहाड का मजा लीजे ठंडियों में तो पहाड में बहुत ही ज्या भी है साहाँ है का तो फैले हम उपर की टदरब जाएंगे एग और हमारे पहाडी लोग बोजा और यह जो है यह जो खी लेवी है यह आई यह ग्यारे है और यह खेट में पूरे के पूरे के जाओगेवे हैं और यह खेट और यह नीबु के पेड़ फे भी नीबु भात लगे हुए है और यह कछ़दे फैकने आला गठा है और यह रोड के लिए पाई हो रही थी इसलिए यहां रोड भी बनने आ लिए तो इसलिए रोड का भी वह है और यह संतर भूद साधिस्ता आपको जहीता आप भी खाने आ काई जात जाएक मिसे कर के रवाते हैं और फिर उसके वाम रहाते हैं नीवु अभी बहुत टेस्टी मीव होता है पंद्न सर्थ और अब देखें माल्टा खुमा लगाए है और ये खुड़किया बनाएगे है ये फूल पूरे टुके सुके हो गए है तुकी चलाने के हमा सकते हैं एक खंचरा यह भी गिरा हुआ है और ये तो बहुत ही गंदी हो रहा हुआ है और चाइपत्ति का भी वगवान दिखाते हैं और जरा हम नीचे आपको आते हैं अपना भी देख लाते हैं पहले हम नीचे दिखें हैं फिर उपर पहले हम आपको पहड़ी अगेठी दिखाते हैं अगले अगली वीडियो में और देखते रहें आज तक